नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया निउज आपके साथ मैं हूँ शिब भरासुमन राश्ट्रीय राजधानी दिल्ली में ऑक्सिजन की किल्लत और वैक्सीन की कमी के चलते यहां पर लोगों का बुरा हाल है अस्पतालों में ऑक्सिजन की कमी है सड़कों पर लोगों का इलाग चल रहा है टैंपो, आटो, टाक्सी, फुटपाथ न जाने कहां कहां से ऐसी तस्वीरें हमने देखी हैं इन सब तस्वीरों से परे सियासत भी अपने शबाब पर है बीजेपी ने पूरे मामले को लेकर दिल्ली सरकार पर ऑक्सिजन और वैक्सीन पर राजनीती करने का आरोप लगाया है बीजेपी के राश्री प्रवक्ता संबेट पात्रा ने कहा है कि कोरोना पर राजनीती दुखद है इस पर राजनीती नहीं होनी चाहिए तो वहीं बीते दिनो दिल्ली सेम अर्विन के जिवाल ने ओक्सिजन की कमी होने का दावा किया था तो हम आपको सुनवाएंगे क्या कहा है बीजेपी ने और क्या कहा है आम आदमी पार्टी ने लेकिन इस सियासत के बीच जो पिस रहा है वो है आम आदमी के तस्वीरें आप देखिए दिल्ली में ओक्सिजन और वैक्सीन दोनों की कमी बताई जा रही है हाला कि ओक्सिजन पर राजनीती हो रही है वीज़पी ये कह रही है कि आम आदमी पाठी की सरकार को ओक्सिजन का मैनेजमेंट करना नहीं आता और जितनी जरूरत है उसे ज़्यादा ओक्सिजन दिल्ली सरकार मान रही है ओक्सिजन की काफी किल्लत है आप लोग देखी रहे हैं oxygen तो सबसे ज़्यादा important इस बिमारी में oxygen ही है लोग जब oxygen level down होता है तो उनको पहले कम देते हैं फिर ज़्यादा देनी पड़ती है oxygen की कमी से पिछले कई दिनों से जूज रहे हैं और केंदर सरकार के साथ मिलके काम कर रहे हैं हम लोग हमारी पूरी कोशिश है केंदर सरकार को पूरे देश का भी देखना पड़ता है तो उनके साथ मिलके काम कर रहे हमारी पूरी कोशिश है कि दिल्ली को जितनी अक्सीजन चाहिए उतनी अक्सीजन मिले इसमें हमें सुप्रीम कोट का हाई कोट का भी काफी सहयोग मिलाए तो मैं सोचता हूँ कि आने वाले समय में इसकी दिक्कत दूर होनी चाहिए सभी लोग लगे मैं एक मरीज़ अगर ऑक्सिजन की कमी के कारण मरना तो बहुत दूर की बाते बंद हूँ अगर तडपता भी है उसे तकलीफ भी होती है तो ये मानवता के खिलाफ ये इनसानियत के खिलाफ जुम है दिल रोता है हम भी इनसान हैं तकलीफ होती है मगर ऑक्सिजन को लेकर राजनी थी अभी मैंने इंटर्विव पढ़ाया आपको मुंबई के कमीशनर का उन्होंने क्या कहा पंद्रह से बीस सेकेंड के अंदर सो एस जो हमारे कॉल्स थे अमर्जनसी कॉल थे उसके उपर भारत सरकार ने काम किया और जो भी हमें ऑक्सिजन चाहिए था हमें तुरंत महया कराय और बिल्कुल मैं भारत सरकार को दोश नहीं दोगा देखिए महराश्टर में सरवाधी केस होई सबसे ज़्यादा मिर्टियों महराश्टर में हुई आक्सिजन भी सभाविक हैं सबसे अधिक औकसिजन जिस राज्य में सबसे ज्यादा केस हुए वहां अवश्यक्पड़ा होगा भारत सरकार महराश्टर को ऑक्सिजन दे सकती है बाकी राज्जियों को ऑक्सिजन दे सकती है आपको क्यों ऐसा लगता है कि दिल्ली के प्रती भारत सरकार का रवयां अलग होता है देश के मशूर कार्डियोलोजिस्ट डॉक्टर अशोक सेट का कहना है कि कोरोना एक कॉमन फ्लू है अगर किसी को बुखार, सर्दी, खांसी, दस या शरीर में दर्द है तो ये कोरोना के हलके लक्षन है हाला कि ज़्यादा तर लोगों में कोरोना गंभी रूप नहीं लेता है कोरोना से बचने के लिए क्या करें अपने दिल को कैसे सेहतमन रखें इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ दॉक्टर अशोक सेट जुड़ गए है लेकिन इस सब के बीच एक अच्छी खबर राहत भरी खबर ये है कि देश के अलगला गलाकों में जो संक्रमित मरीजों की संख्या है उसमें कमी आ रही है और रिकवरी रेट भी बढ़ा है आप इसे कैसे देखते हैं क्या ये मिन्टेन रहने वाला है आगे आकर या फिर जो टेस्टिंग कम हो रही है उसकी वज़त से भी ये आकड़े सामने आ सकते हैं ये तो जरूर गौर मैं दिल्ली की बात जरूर कर सकता हूँ कि ये जो तीन हफते हुए है मैं इंको लॉक्टाउन नहीं कहूँगा इंको कहूँगा कि इंपोजिशिशन आफ स्ट्रिक्ट्रिक्शन अन अननेसरी गैदरिंग्स या अननेसरी क्राउडिंग या इंट्रिदूसिंग कोविड अप्रॉप्रॉप्रेट बहेवर यही तो हुआ कि लोगों का आना जाना इसलिए कम किया गया कि अननेसरी कि कत्रित ना हो और उसमें सर्टनली हम फिगर्स को ही नहीं हम अपने आपको भी एक्सपीरिंस करते हैं अस्पिताल के बाहर जैसे एंबिलेंस की खड़े लाइने लग जाती थी लोग लोग अनफॉर्चनेट भी विमार होके आ रहे होते थे, क्यूज लग रहे होते थे कोविट पेशिंस के वो कम होते जा रहे हैं तो as a front line warrior one can actually feel the difference हमें पता चल जाता है जब वेश आती हैं और धीरे-धीरे कम होती है इसी तरह हमारे जितने phone calls सौ phone calls आजाते हैं कि लोगों को संक्रमित होते वे वो धीरे-धीरे कम हो रहे हैं so yes, ये एक बहुत importance है कि ये ठीक है कि दिल्ली की कम हुई क्योंकि वो ये imposition of restrictions हुई but wave तो धीरे-धीरे हर part of the country चलती रहेगी और वो फिर चोटे शहरों में और गाउं में भी जाएगी तो importance बात ये है कि इस तरह से हमने COVID appropriate behavior unfortunately उसके लिए हमें restrictions और severe restrictions और curfew डालने पड़ रहे हैं अगर यही हम खुद बखुद करें तो हम उस level पर नहीं पहुँचेंगे जितने की हम इस situation पर पहुँच गए थे जहां कि इतनी मौते हो रही है और future का यही डर है अगर हमें सिर्फ इसी तरीके से करना है तो मैं इसी तरीके से आगे बढ़ना होगा हर चीज का result तो chance शिए अपते नहीं रहे हैं आपने जो कहा उसमें एक बहुत important point यह रहा कि Corona एक common flu है और death rate है वो काफी कम है यानि कि जादतर लोग ठीक हो जाते हैं हम भी डर्शकों को लगाता है यह बताते रहे हैं कि 80% मामलों में hospitalized होने की जरूरत मरीजों को नहीं है घर पर रहकर ही ठीक हो जाता है जो युवाओं में भी अब सामने आ रहा है और बड़ी तादाद में युवाओं इसकी वज़े से जान गवा रहे हैं यानि कि पहले से कोई लक्षन प्रकट नहीं होते हैं मरीज भला चंगा है कोई symptom नहीं है अचानक oxygen लेवल बहुत घड़ जाता है 50 तक पहुँच जाता है और उसके बाद मरीज की जान बचानी मुश्किल हो जाती है इसके बारे में आप क्या कहेंगे ऐसे cases के बारे में आप क्या कहेंगे और अगर हम बैट जाएं निशन थोगर कि ये तो common flu है तो क्या guarantee है कि ऐसे मामले नहीं आएंगे सांदे देखे ये important बात है एक तरफ तो रही common flu की बात ये समझने की बात है क्योंकि इस infection से अगर हुआ तो डरना नहीं है 95, 90% लोगों को तो mild flu होके चला जाता और वाकई COVID वाइरस तो एक flu वाइरस ही है बड़ बात यही समझ नहीं है कि अगर हुआ तो डॉक्टर से consult करना इसको एकदब careless होके not treat करना इसको समझना और clearly doctor की direction या purview में रहना oxygen की आपने बहुत important बात पही है क्योंकि यही चीज तो follow up करने की है चाहे वो डरने की बात नहीं है बट अगर हम हम तिन बितार बार oxygen चेक करते हैं छे मिनट walking या exercise के बात करते हैं तो हम oxygenation को down होना पहला sign है कि वो mild flu के symptom से यह serious हो सकता है patient को नहीं महसूस होता है patient को फिर भी ठीक लगता रहता है unless कि वो oxygen saturation measure कते रहे in fact यह भी देखा है गया जो आपने happy hypoxemia कहा या happy hypoxemia कहा वो यही है कि लोग की oxygen कमी होती रहती है बड़ सास नहीं फूलता है लोग अपने आपको स्वच महसूस करते हैं in fact जब बहुत ही serious हो जाते हैं तब पता चलता है यह तो covid lungs को damage कर रहा था इसलिए close monitoring of oxygen saturation जो की pulse oximeter के जरिये हो जाता है four to six hourly monitoring और exercise के बहुत जरूर होती है जहां यह oxygen saturation baseline जो आपका 97, 98 होता है वो 93 से नीचे पहुचना शुरू कर जाए तो पहला sign होता है कि lungs पे effect है अगर डॉक्टर से touch में रहते हैं तो डॉक्टर को साथ पता चल जाता है कब वो टाइम आ गया है कि इस टाइम पे आप अस्पताल आएं आपकी treatment अस्पताल में हो घर पे नव ट्रीटमेंट होते रहे जो कि deteriorate करते हुए आपको नव पता चले और last moment पे आएं यह इस टाइम पे इतनी इसे भी important हो गया है कि इस टाइम पे जादा virulent वाइरस है यह हमने देखा कि last time जो हमें time देता था इस बार कई लोग हम कई यंग युवा को देख रहे है जो एक दिन जैसे ही 93, 94 पे पहुँचे और suddenly deteriorate होके अगले दिन बहुत ही सिवियर केसिस हो गए डॉक्टर दो सवाल है यह बहुत important बात है एक तो यह कि जो happy hypoxia के हम बात कर रहे है क्या vaccine इसको prevent कर सकता है क्या vaccination के बाद इसकी खत्रा कम जाता है और दूसरा यह कि heart attack के समस्यारी है कहा जाता है कि steroids के जादा इस्तिमाल से बिन डॉक्षरी सलाग कि अगर steroids का इस्तिमाल करते हैं तो शरीर के कई organs पर बुरा असर पड़ता है side effects होते हैं क्या इसकी वज़े से भी heart attack के मामले आ रहे हैं आप तेन बहुत ही एहम सवाल एक ही question में पूछ लिए और वो तीनों को मैं address करूँगा एक तो vaccination और COVID disease secondly आपका वो है कि heart attacks और third है steroid का abuse तो पहली बात यह है कि yes vaccination एक बहुत important टूल है हमारे पास सिरफ तीन important टूल इस ताइम पर रह गए हैं एक तो COVID appropriate behavior जो कि हम कह रहे हैं masking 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 दूर रहना मैं फिर से emphasize ही कर देता हूँ यही आपकी जान बचा सकता है यही transmission को virus को prevent कर सकता है secondly vaccination जो हमारे पास important टूल है vaccination से immunity आती है जो कि अगर हम दो vaccination की doses लें उसके दो आपते बाद तक हम 70 to 80% protected रह सकते हैं COVID से but हमें यह भी समझना है कि 20% chance हमें COVID हो सकता है तो हमें precautions लो लेनी ही है कि COVID नहो but अगर हमें COVID होगा तो वो severe COVID नहीं होगा वो hypoxia वाला COVID नहीं होगा वो हमारे lungs नहीं खराब होगे हम hospital में हमारी admission chances बहुत कम होते हैं और हमारी death के chances बहुत कम होते हैं in fact rarely कैसी की death होते हैं तो in fact जो वही problem आप कह रहे हैं जिससे हमें बचना है जो happy hypoxia जो हम कहते हैं कि death serious होने के chances death के होने के chances वही बचते हैं vaccination से finally secondly बात आई heart attacks के yes COVID कई तरीके से हमें heart attack कर सकता है खून के ठके जनने के chances ज़ादा हो जाते हैं heart की arteries के inflammation हो जाती है उससे even young लोगों को heart attack suddenly heart attack हो सकता है दूसरा heart की को भी inflammatory reaction से heart की pumping भी हो सकती है heart damage हो सकता है और thirdly heart के conduction system effect होने से heart की rate या तो 180-200 पे पहुंचके cardiac arrest हो सकता है या तो वो 20 पे भी पहुंच सकती है जिससे cardiac arrest हो सकता है और finally steroids का abuse तो सबसे गलत बात है कि self medication को steroid से करे steroid एक life saving drug है बट वो practically second phase में जब oxygen की कमी होनी शुरू हो जाए तब उसका फाइदा है अगर उसको first phase में ले लिए जाए जैसे मैं कहरा था कि mild flu like symptoms है और steroids ले लिए जाए in fact जादा severe disease हो सकती है उसकत वाइरस replicate कर रहा था उसको मौका मिल जाता है कि और खतरनात तरीके से body को infect करे और in fact वो जादा serious हो सकता है मौत भी हो सकती है तो steroid की timing और किस वज़े से दिये जाता है वो doctor के उपर होता है और doctor इसको judge करके आपको फाइदा दे से एक नई दवाई का बार बार जिकर हो रहा है 2D oxy glucose और इसका भी इस पर भी बात करेंगे समझने की कोशिश करेंगे कि आखर ये कितना कारगर साबित हो सकती है मरीजों में oxygen level को maintain करने के लिए देगर इसे पहले खबर बताते हैं उत्ते प्रदेश से उत्ते प्रदेश के सरकारी अस्पताल में इस दवा का यानि की 2D oxy glucose का trial run G.S.V.M. College कानपूर के जिस डॉक्टर अपूर्व अगरवाल ने COVID के मरीजों पर किया उनसे हमारे समवादा था आज इतने बात की वो आप सुनिए उसके बाद आगे बढ़ेंगे चर्चा में COVID की दवाईद बारे में सुना होगा जिससे आप से तमाब बाते हो रही हैं कहा जा रहा है कि COVID में एक एवर्ची मेडिसीन आगे इसके खाने के बाद से तमाम वो COVID के CVA पेसें ठीक हो जा रहे हैं जिनकी आक्सिजनी कमी कारण या किसी और वज़ाय से मृत्य उनकी हो जाती है ऐसे में जो Trial Run जिन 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 Medical Colleges में हुआ या हास्पीटल में जहाँ हुआ सरकारी उन हास्पीटल के डॉक्टरों का क्या कहना है जिनोंने Trial Run ये किया मेडिसीन के बाद से आईए उसे सीधे जूटते हैं बाची करने कोशिश करते हैं हमाई साथ डॉक्टर अपूर अगरवाल हैं हमसे बात करते हैं यूपी से हैं और जालाउन से हैं जहां सरकारी इस्पिताल में यह टेस्ट यानि मेट्सिंग का ट्रार लेंड किया गया मेरा नाम डॉक्टर अपूर वगरवाल है मैं पहले प्रोफेसर एंड डेपार्टमेंट ओफ इनेस्टीशिया जी एसिम मेडिल कॉलिज कानपूर में था और अभी मेरा स्थानांपरन्ट राज्किय मेडिल कॉलिज जालवन में हो गया है यहां पे भी मैं एस प्रोफेसर एं एड डेपार्टमेंट ओव इनेस्टीशिया में कारे रत हूँ आइसियू और आइसियू के पेशिंस मेरे एंडर में आते हैं मैं उनको देखता हूँ और पर टेर करता हूँ जी बिल्कुल डॉर्टम मैं आप समझना चाहंगा जिसाब से मेडिसिन यानि हम बात करे हैं तो टूडी ऑक्सी ग्लकोज की जिस मेडिसिन का इजाद आप साइंटिस्ट ने किया अनंत नरायन भट साब ने जो किया है इसका ट्राइल नंग जब आपके पास पहली बारों ने आप से संपर करने कोशिश की तो क्या एक डर था आपके अंदर कि यह नया मेडिसिन है आपके अंदर जी नहीं बिल्कुल भी मेरे अंडर इस तरह का तोई भी डर नहीं था और इसके लिए मेरे पास कॉल सीधे क्योंकि यह जो ट्राइल था यह सीधे पीम ओफिस से गवन्ड हो रहा था मानिया नरेन मोदी जी जो हमारे प्रधान मंत्री है उनके द्वारा यह इनिशेट करा गया था और सीएम ओफिस मेरे पास डिरेक्ट कॉल आई थी कि यह ट्राइल लर्न हमें करना है और इसके लिए मेरा नाम सजेस्ट करा गया था और इसके लिए मैं बिल हंडिट परसंट निश्चन था क्योंकि यह तवाई जो है डिया और बनाई गई गई है और हिंदुस्तान के साइंटेस्ट वारा कुदी भी चीज जो करी गई है वो उसमें हंडिट परसंट सेक्सेस मिलनी मिलनी थी तो इसके लिए तो मैं बहुत आश्वश था और हमने तो बहुत ही सफलता पूर्वत और बहुत ही आश्वशन के साथ हमने इस दभाई को मरीज क्या-क्या बिमारियां और हो सकती है या फिर क्या बिमारिया जल से जल ठीक हो सकती है साइडिप्ट क्या होंगे तो क्या कि इस तरह की जो DRU की मैडिसिन जो अनंत नायरवट चाब बहुत है एक सवाल कुछ जहन में आपके आया था इसलिए एक क्रोस कोर्श इंगर करके हम सब्सक्राइब हो लें क्योंकि पैसें को अगर हम देते हैं तो वो भी 10 सबाल पूछेगा आखिर आप क्या दे रहे हैं क्यों दे रहे हैं वजहें क्या है इस बिल्कुल आपकी बात सही है बिल्कुल ये जो दवाई है ये एक रहें कि cancer की दवाई है ये पहले भी इस्तमाल मे इसका ट्राइल चल रहे हैं एक cancer की दवाई हो गी एक cancer के पेशिंट के लिए तो इसका बेसिक काम क्या है कि ये जो जैसे जो cells नए बनते हैं या नए मुल्टिप्लाइ हो रहे हैं cells उनका glucose जो की essential चीज है किसी भी survival के लिए किसी cell के लिए जब उनका glucose का यानी उनका खान प होना कि ये दवाई में क्या होगा आगे कैसे काम करेगा इसके कोई साइड एफेक्स हैं तो इसका कोई भी साइड एफेक्स नहीं है सबसे अची चीज है ये क्योंकि ये एक वेरियंट है वस्किवल उसमें हाइड्रोजन आटम को इधर से निकाल करके खोड़ा उल्ट कर द छास ऐसा नहीं था डाटर अपूर वे आपने जब मेचिन दी किस समय दी समय क्या था वह एअ इसी साल आपने दी ये ट्रायल में कितने मरीजों को दी क्या वो मरीजों की हाला जो ती क्या वह सीवेर पेसेंट से कोवीट के या फिर माइल्ड थी जब यह ट्राइल चाल हुआ तो यह फेस्टू ट्राइल था और यह हमाई पास GSM Medial College Kanpur में मैंने इसको ट्राइल करा था यह ट्राइल हमाई पास July 2020 में आया और इसको हम लोगों ने सितंबर के पहले हफ़ते तक खतम कर लिया था इस ट्राइल में हम लोगों ने कुछ क्वारी के इस एक लिए जे यह और इन बेशिंस में दो तरह यह एक में दवाई टी गई एक में दवाई ती गई एक में दवाई गई अजिन दवाई प्लास के साथ इस्तंडर ओव क्यर दी गई नहीं 2-d-oxy-glycobs plus standard of care और एक में केवल standard of care यह जो निए नौर्मल टीपम की लिवल की रिवायमेंटी हो हमारी कम हो लिए गला है तो टू ठीजिए जो मेंडिशन है उस पर बार-बार बात हो रही है इस पर और हम समझती कोशिश करते हैं नोट्टो से लगातार जुड़े हुए हमारे साथ डू सेट डी यो की जो मेडिसिन है टू डीजी एक टू इहम रिसर्च है, I would say that, DRDO के साइंटिस्स हमारे हम उन पर हम पर हम प्राउड फील करते हैं, उनकी साइंस और उनकी एथिक्स बड़े स्ट्रॉंग है, इसलिए हम बड़े खुश हैं कि यह हुआ है, in fact, अभी ट्रायल हमारे सामने नहीं है, so obviously हमारे कॉमेंट्स उतने ही हैं, जो उन्होंने रिलीज किये हैं, but simple बात यह है कि 2DG तो एक unfortunately दवा ही न समझे, इसके side effects कम है, after all यह glucose का ही molecule है, और इसमें सिरफ एक variation हुआ है कि hydroxyl group को hydrogen में change कर दिया है, तो hydrolysis नहीं होती है, तो वो cells में अंदर जाता है, तो glucose से भर देता है cells को, और उस तरह से कई cells मर भ हुई थी, सिरफ इसमें a side effect था heart का, तो इसलिए जादा यूज नहीं हुई, बट यह इसके uses कहीं हैं, और DRDOB में सेंटर में, investigations में, cancer की investigations में, cancer की imaging में भी use होता है, so I think यह advancement है, अब trial के जब result तब के सामने आएंगे, peer review होगा, तो फिर हमें और idea लगेगा कि कितना oxygen कम आप देखते रहे हैं, आप देखते रहे हैं, आप देखते रहे हैं, इंडिया नियूज